एक बार की बात है, कुछ साइंटिस्ट ने चंद्रमा के ऊपर रिसर्ज की और पाया की वहाँ हीरों का भंडार है। उस भंडार का पता लगाने के लिए उन्होंने चंद्रमा पर एक रॉकेट भेजने की तरकीब बनाई। ये बात सबसे चुपानी के लिए उन्होंने शहर से दूर एक गाउं के पास जंगल में अपना कैम्प लगाया। फिर एक दिन उसी गाउं में रहने वाला ललन किसी काम से शहर जा रहा होता है। तभी उसकी नजर उन साइंटिस्ट के कैम्प पर पड़ती है। अरे इका है, इकान लोग हैं, आखिर ये सब यहां क्या चल रहा है। आज से पहले तो कभी ऐसा नहीं देखा, मुझे पता लगाना होगा। फिर ललन चुपके से कैम्प के पास जाता है और कैम्प में जांक कर देखता है। वहाँ दो साइंटिस्ट आपस में बातें कर रहे होते हैं। ललन ध्यान से उनकी बातें सुनने लगता है। भाई अगर हमने चंद्रमा पर ये रॉकेट पहुचा दिया, तो ये वहाँ हीरो के भंडार के बारे में सही सही पता लगा लेगा। फिर हम अर्बों के मालिक बन जाएंगे। तुम सही कहते हो डॉक्टर कुमार, हमारी मेहनत जरूर रंग लाएगी। बस इस खुफिया मिशन के बारे में किसी को पता नहीं चलना चाहिए। फिर वह भागता हुआ जाता है और सीधा कालिया की घर पहुँच जाता है। कालिया भाई, आज मुझे जो जानकारी मिली है तुम उसका यकीन नहीं करोगे। क्यों भाई, ऐसा कौन सा खाजाना तुम्हारे हाथ लग गया है। भाई, जंगल के रस्ते से गुजर रहा था। तभी मैंने जंगल में एक कैम्प लगा हुआ देखा। जब मैंने वहाँ पहुच कर उनकी बाते सुनी, तो भाई, मैं तो दंग रह गया। वो लोग चंद्रमा पे रॉकेट भेजने की बात कर रहे थे। वो लोग कह रहे थे कि वहाँ हीरो का भंडार है, जिसकी कीमत अर्बों में है। लललन भाई, तुमने कोई नशात नहीं कर रखा ना, आज ये कैसी भहकी-भहकी बात है कर रहे हो। भाई, मुझे पहले ही पता था, तुम मेरी बात तो विश्वास नहीं करोगे, एक काम करो, तुम खुद मेरे साथ चल कर देख लो, कि आखिर वहाँ चल क्या रहा है। फिर ललन और कालिया फिर सी जंगल में बनी खुफिया कैम्प के पास पहुँच जाते हैं। देख भाई कालिया, अब तो विश्वास हो गया तुम्हें, ये वही कैम्प है, जहां वो साइंटिस्ट रहते हैं, और वो देखो, ये वही राकेट है, जिसे ये लोग चांद पर भीजने के चक्कर में हैं। चलो मेरे साथ, चलो, मैं तुम्हें इनकी बाते सुनाता हूँ। हीरो की बात कर रहे हैं। हाँ भाई, यही सही मौका है, जिन्देगी में कुछ कर दिखाने का। तुम कहना क्या चाहते हो भाई, क्या ये बात हम सरकार को जाके बता दें। अरे नहीं, नहीं मूर्क, सारे की ये कराये पर पानी फेरना चाहता है क्या। मेरे पास एक तर्कीव है, क्यों न हम चुपके से उस राकेट में जाकर बैठ जाएं। जिससे हम भी राकेट के साथ साथ चान पर पहुँच जाएंगे। फिर वहां पहुचकर सारे हीरो को समेट लेंगे। और वापस चुपके से उस राकेट में जाकर बैठ जाएंगे। और उसी राकेट से वापस धर्ती पे आ जाएंगे। किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। भाई तुमने तो पक्का मरने का प्लान मना लिया है। अगर वो राकेट चंद्रमा पहुचकर वापस नहीं आया तो हम क्या करेंगे। हमें तो राकेट उडाना भी नहीं आता। अरे तुम घबराव मत कुछ नहीं होगा। ये राकेट वहाँ खोच बीन करने जा रहा है। इसलिए ये कुछ ही घंटों में वापस आ जाएगा। बस हमें सही समय पर उस राकेट में बैठ जाना है। बस। भाई मुझे तो इस तरकीप में बहुत गड़बर लग रही है। ये बहुत खतरनाक हो सकता है। अरे भाई कुछ गड़बर नहीं होने वाली। मेरा विश्वास करो। हम आज रात ही चुपके से जाकर उस राकेट के अंदर बैठ जाएंगे। बाकी तुम मुझ पर फिर वे दोनों दबे पाउं उस राकेट तक जाते हैं और उसका दर्वाजा खोल कर चुपके से उसमें बैठ जाते हैं। कुछी देर में वह साइंटिस्ट उस राकेट को लॉंच कर देते हैं। कालिया भाई रोना बंद करो। और वो देखो नीचे का नजारा कितना खुपसूरत है। हमारी पिर्थुई अंतरिक्ष से कितनी सुन्दर दिखाई दे रही है। क्या भाई डरो मत इसे गुरत्वा करशन बोलते हैं। हम पिर्थुई के वायू मंडल से बाहर आ गए हैं। इसलिए ये सब हो रहा है। तुम घबराओ मत हम कुछी देर में चांद पर पहुँच जाएंगे। कुछ देर इंतजार करने पर रॉकेट चांद पर पहुँच जाता है और चांद की सता पर उतर जाता है। वो देखो कालिया भाई हम पहुच गए नीचे देखो चांद दिखाई दे रहा है। चलो बाहर चलते हैं। दाहर चलते हैं। मूर्क ये हमरी पृत्वी नहीं है जो यूही सेर सपाटे पर निकल जाएंगे। चांद पर अक्सिजन नहीं होती। इसकूल में नहीं पढ़ा क्या। ओहु कालिया भाई ये तो मैं भूल ही गया था। वो देखो वहाँ दो हेलमट पड़े हुए हैं। अगर हम वो पहन ले तो हमें अक्सिजन मिल जाएगी। फिर वे दोनों वो हेलमट पहन लेते हैं और रॉकेट का दर्वाजा खोल कर बाहर निकल जाते हैं। अरे वावा कालिया भाई हमने कर दिखाया आखिरकार हम चान पर पहुँच ही गए। अरे ललन भाई वो देखो वो साइंटिस्ट की बात तो सच साबित हुई। वहाँ देखो वहाँ तो हीरो का भंडार लगा हुआ है। चलो जल्दी से हीरे समेट कर वापस रॉकेट में बैठ जाते वे दोनों भाग कर जाते हैं और सारे हीरों को एक थैले में भढ़ने लगते हैं। अरे बाबा, मैं तो अरब पती बन गया, आज तो मज़ा ही आ गया। तभी चंद्रमा की मुट्टी में से डरावनी-डरावनी आवाजे आने लगती हैं। अरे लगन भाई, पे आवाजे अपनी जान बचा के भागो, अरे कालिया भाई मेरे लिए रुको, अरे मर गया रहे, ये चुडायल यहां कहां से आ गई, अरे साइन्टिस्टों तुम्हारा नास मीटे, तुम्हें इतने छटे-छटे हीरे दिखाई दे गए, लेकिन इतनी बड़ी चुडायल क्यों नहीं सुन लोगे, हम तो आपके कितने नजदिक आ गए हैं, अब तो हमारी मदद के लिए आ जाओ, अरे मर गये रहे, मैंने तो पहले ही कहा था, ये बहुत खतरनाक तर्कीब है, लेकिन तुम्हें हीरो का लालच खाय जा रहा था, कालिया भाई मुझे क्या पता था, ये चुड से उड़ जाता है, और वापस धर्ती की ओर बढ़ने लगता है, अरे वो देखो कालिया भाई, हम बज गए, बस थोड़ी देर में ये राकेट वापस धर्ती पर पहुँच जाएगा, ये भगवान तेरा लाक लाक शुक्र है, थोड़ी ही देर में वे लोग वापस धर्ती पर पहुच जाते हैं, फिर जैसे ही वे लोग राकेट से बाहर आते हैं, वे साइंटिस्ट उन्हें पकड़ लेते हैं, बाई साब हमें माफ कर दो, हम गलती से आपके राकेट में बैट गए थे, हमें लगा ये एक जूला है, लेकिन ये तो हमें उड़ा कर चंद्रमा पर साइंटिस्ट भाई, वहां हमें बहुत सारे हीरो का भंडार मिला, साइंटिस्ट ये सुनकर खुश हो जाते हैं, देखा डॉक्टर कुमार, मैंने आपसे कहा था न, चंद्रमा पर हीरो का भंडार चुपा हुआ है, भाई कालिया, अपनी अम्मा के बारे में भी तो लेकिन तभी अचानक से एक चुडैल वहां आ गई, वो जरूर उन हीरो की रखवाली कर रही है, उसकी वज़ा से हम एक भी हीरा अपने साथ नहीं ला पाए, बस किसी तरह अपनी जान बचा के वहां से भाग आए, वो कोई चुडैल नहीं, बलकि कोई एलियन होगा, पता नहीं साइन्टिस्ट भाई, हमें तो बस इतना पता है, कि हम आज बाल-बाल बच गए, अब तुम्हें हमारा एक काम करना होगा, तुम्हें फिर से चान्द पर जाना होगा, और वो हीरे महां से लेने होंगे, तेरा नासमीटे साइन्टिस्ट, हमें फिर से मौत के मुमें मैं कहीं नहीं जाने वाला तुमसे पूछ कौन रहा है हम तो तुम्हें बता रहे हैं फिर वी सारे साइंटिस्ट मिलकर ललन और कनहिया को फिर से उस रॉकेट में चढ़ा देते हैं और रॉकेट को चंद्रमा की ओर रवाना कर देते हैं साइटिस्टो तुम्हारा नास नीटे हमें फिर से मरने के लिए बेज दिया हमें मर गए रहे कोई तो हमें बचाओ ललन भाई राकेट का दरवाजा खोलो मैं अभी यही से कूद जाऊंगा यहां से कूद के मरना चाहते हो क्या चुक चाप बैटे जाओ चुड़ी ही देर में विलूपिर से चांद पर पहुच जाते हैं वह चुडएल वही उनका इंतजार कर रही होती है राजा जी आप वापिस आगए मैं कबसे आपका इंतजार कर रही थी जरा बाहर तो आईए न अगर आप इसका भाग दो देखना चाहते हैं तो कमेंट में जरूर बताईएगा